दोस्तों, मैं धर्मेंद्र कुमार अपने YouTube channel DK Techno52 में आपका स्वागत करते हैं दोस्तों, और आशा करते हैं कि आप सकुशल संपन्न होंगे। आज मैंने अपने वीडियो के ट्यूटोरियल में सारी चीज़ को कवर किया हूँ। मेरे वीडियो का सब्जेक्ट है दोस्तों कि यदि आप वोटर कार्ड अप्लाई किए हैं और उसका क्या स्थिति है, क्या कंडीशन है, बनने के बाद आपके पास न वोटर कार्ड नंबर है, न तो एप्लीकेशन नंबर है, न तो रेफरेंस नंबर है, तो आप अदर डिटेल्स से किस प्रकार चेक कर पाते हैं। आप अपने नाम से और अपने पिता के नाम से, गांव, गली, मोहल्ला और अपने राज्य के नाम से किस तरह से आप चेक करेंगे कि मेरा जो वोटर कार्ड है क्या स्थिति है, क्या कंडीशन है दोस्तों। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। बेटर साउंड क्वालिटी के लिए आप ईयरफोन, हेडफोन का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए हम अपने फ़ोन में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे क्रोम हो गया, गूगल इंटरनेट हो गया। मैं इंटरनेट का इस्तेमाल करता हूँ, खोल भी चुका हूँ, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ आपको टाइप कर देना है दोस्तों एन वी एस पी। आप देखिए हमने यहाँ टाइप कर दिया है। यहाँ आप देख सकते हैं एन वी एस पी आपको search कर लेना है दोस्तों। जैसे ही आप एन वी एस पी पे गो नाउ करते हैं, search करते हैं दोस्तों, N V S P national voter service portal, राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल का इस तरह से गेटवे खुल जाता है दोस्तों। और आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है दोस्तों। जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करके आते हैं, इसमें बहुत सारा ऑप्शन है, तो हमें पता करना है बगैर रेफरेंस नंबर, बगैर वोटर कार्ड नंबर, मतलब अदर डिटेल्स, नाम और जिला, राज्य और विधानसभा का नाम डाल करके। तो आपको क्या करना है दोस्तों, इसी पर क्लिक कर देना है search इन इलेक्ट्रल रोल। जैसे ही आप search इन इलेक्ट्रल रोल पे क्लिक करते हैं दोस्तों, इस तरह का इंटरफेस खुल के आपके सामने आ जाता है। यहाँ देखिए एक चीज़ हम आपको बता देते हैं, आप भाषा का चयन कर लेंगे, हिंदी इंग्लिश का मैंने सब कुछ कर लिया है क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है दोस्तों। तो यहाँ देखिए विवरण द्वारा खोजें, मतलब जो नाम, पिता का नाम और गली मोहल्ला, इसके बाद राज्य का नाम डाल के, इसके बाद पहचान पत्र संख्या यदि आपके पास है, ई पी I C number जिसे कहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हम विवरण से ही खोजते हैं और विवरण पे ही क्लिक रहने देते हैं। अब इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ अपना नाम डाल देना है, यहाँ पिता का नाम डाल देना है। इतना डालने के बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पिता का नाम डाल देंगे, यहाँ उम्र यदि जन्म तिथि आपको साफ-साफ याद है तो डाल दे, और नहीं तो एक अंदाज बस उम्र पे ही क्लिक रहने दे दोस्तों। और इसके बाद आप यहाँ क्लिक करके, यहाँ क्लिक करेंगे तो ऑप्शन आ जाएगा, आप अपना जो अंदाज एक मतलब कि गेस करके आप अपना उम्र का सिलेक्शन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ क्लिक करेंगे दोस्तों और आप अपने जेंडर का चयन कर लेंगे कि महिला हैं कि पुरुष हैं दोस्तों। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप अपने राज्य का चुनाव कर लेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप अपने जिला का चुनाव कर लेंगे दोस्तों। इतना करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है दोस्तों। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ आप अपने जिला का नाम क्लिक करके डाल लेंगे। यहाँ पे निर्वाचन क्षेत्र असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी, मतलब यहाँ आप क्या विधानसभा है आपका, इस पर क्लिक करेंगे, आप अपना विधानसभा का चुनाव कर लेंगे।
इसके बाद यह जो कैप्चा है दोस्तों, इस ब्रैकेट में मेंशन कर देना है। Captcha capital letter, small letter, number और सिंबल का ध्यान रखेंगे दोस्तों, नहीं अटैचमेंट नहीं होगा। यदि कैप्चा नहीं समझ में आता है तो इस पे से रिफ्रेश कर ले, और यदि आपको नहीं समझ में आता है तो इससे स्पीक मोड मतलब यह माइक जैसा बोलेगा और आपको बताएगा कैप्चा क्या है। इसके बाद खोजें पे क्लिक कर दें दोस्तों। जैसे ही आप खोजे पे क्लिक करते हैं दोस्तों, ऑप्शन खुल जाएगा, एक स्लिप आपको दिखेगा, स्लिप के नीचे डाउनलोड का ऑप्शन रहेगा। जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे दोस्तों, इस तरह का आपका इंटरफेस खुल जाता है। आप यहाँ देख सकते हैं सारी जानकारी मेंशन की हुई है दोस्तों। आप यहाँ देख सकते हैं साफ-साफ दिख रहा है। इसको हम थोड़ा बड़ा कर देते हैं दोस्तों। यहाँ आप देख सकते हैं सारी जानकारी मेंशन करके आ गई है दोस्तों। चलिए हम इसको थोड़ा बता देते हैं कि कैसे क्या इसका सिस्टम है दोस्तों। आप यहाँ देख सकते हैं कि इस तरह से आप इसको चेक कर सकते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं कि इस तरह से मेरा इंटरफेस खुल के सामने आ गया है दोस्तों। आप, आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर देखिए कैंडिडेट का नाम आ जाएगा, कैंडिडेट का नाम आ जाएगा दोस्तों। फिर इसके बाद क्या होता है कि लिंग आ जाएगा, उसका इंग्लिश हिंदी में नाम रहेगा दोस्तों। उसके पिता E P I C number रहेगा दोस्तों, वोटर कार्ड नंबर रहेगा और रिश्तेदार का नाम मतलब पिता पति का नाम हिंदी इंग्लिश में रहेगा, आपका पार्ट संख्या रहेगा दोस्तों। और इसके बाद भाग संख्या रहेगा, इसके बाद मतदाता क्रमांक रहेगा दोस्तों, मतदाता केंद्र कहाँ आपका वोट पड़ता है वहाँ रहेगा, मतदाता की पहचान अब क्या है दोस्तों, सब कुछ मेंशन रहेगा, आप देख सकते हैं। और इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। और नया वाला वोटर कार्ड आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं इससे पहले वीडियो क्रिएट कर चुका हूं। मेरे चैनल dktechno52 पे विजिट करके यह वीडियो को आप देख सकते हैं, कितना सुंदर में डिजाइन किया गया है दोस्तों। आप देख सकते हैं नया वाला है बिल्कुल। यहाँ पे क्यूआर कोड है, यहाँ पे आपका जो हाइड किए हुए हैं, यहाँ पे आपका वोटर आईडी नंबर है और यहाँ पे किस तारीख को डाउनलोड हुआ है, यहाँ पे एड्रेस रहेगा, यहाँ पे आपका फ़ोटो रहेगा दोस्तों, यहाँ पे वहीं voter card number, EPIC number रहेगा, यहाँ पर आपका नाम रहेगा, यहाँ पिता का नाम रहेगा, यहाँ डेट ऑफ बर्थ रहेगा, मेल है कि फीमेल है, सब कुछ रहेगा दोस्तों। तो आई होप मेरा वीडियो आपको पसंद आया है दोस्तों। मेरा वीडियो आपको पसंद आया है तो चैनल को लाइक करें, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करें। घंटे का बटन दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लें ताकि मेरी हेल्पफुल वीडियो आपको पहुंचती रहे दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।